नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में वीवो आईक्यू 7 लेजन्ड वर्सस सामसंग गालेक्सी M52 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो 7 लेजन्ड में 6.39 इंच जब की गालेक्सी M52 5G में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है विद्ध की बात करें तो 7 लेजन्ड में 2.98 इंच जब की गालेक्सी M52 5G में 3.01 इंच की विद्ध मिलती है बात करें थिकनेस की तो 7 लेजन्ड में 0.34 इंच जब की गालेक्सी M52 5G में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो 7 Legend में 209.5 ग्राम्स जबकि Galaxy M52 5G में 173 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो 7 Legend में AMOLED जबकि Galaxy M52 5G में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियों 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो 7 Legend में 6.62 इंचर्स जबकि Galaxy M52 5G में 6.7 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio 7 Legend में 86.06 प्रतिशत जबकि Galaxy M52 5G में 86.39 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो 7 Legend में 398 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy M52 5G में 393 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाईल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो 7 Legend में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में टेली फोटो देखने को मिलता है और गालेक्सी M52 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो 7 legend में 7 different type के features मिल जाते हैं और galaxy m52 5G की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो 7 legend में Adreno 660 जबकी galaxy m52 5G में Adreno 642L मिलता है चिप सेट की बात करें तो 7 legend में Qualcomm Snapdragon 888 और galaxy m52 5G में Qualcomm Snapdragon 778G मिलता है बात करें RAM की तो 7 legend में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 12 GB की RAM मिलती है जबकी galaxy m52 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते है वो 7 legend में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB की storage मिलती है जबकी galaxy m52 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 128 GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो 7 legend में नहीं है जबकी galaxy m52 5G में up to 1 TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में android v11 देखने को मिलती है बाटरी 7 legend में 4000 mAh जबकी galaxy m52 5G में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो 7 legend में एक colors जबकी galaxy m52 5G में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो 7 legend में 2 variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 49,990 रूपीज 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 34,499 रूपीज में मिल जाता है दोस्तों अब बात करते है प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo IQ 7 legend में 4 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Samsung galaxy m52 5G की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में galaxy m52 5G आगे है में कामरा में galaxy m52 5G आगे है फ्रंट, सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में 7 legend आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo X60 Pro है दूसरा OnePlus 9 Pro है तीसरा Vivo X60 Pro Plus है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Google Pixel 6 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना